नमस्कार दोस्तों जैवीम मैं सुरेश आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों आज हमारे बीच में बहुत ही सम्मानित और खास मेहमान हमारे चेनल में आये हैं सबसे पहले मैं आपको परिशे कराने जा रहा हूँ हमारे बीच में है कमलेश सिंग जी जो की मद्द प्रदेश भाजपा के प्रसिक्षन विभाग के कारकार्णी सदश है और हमारे जो समाजिक कारकरता और राजितिक गति विदियो में शक्री रहने वाले एड़ो के ट्राक परिशोर दोर मरावी जी है सहर आपका नाम लेने हैं मैंने गल्टी कि आपको आसदार कर दीजिएगा तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको सब्जेक्ट बता दू आज का जो हमारे विसे है वर्तमान सरकार के जो फैसले है या जो उन्होंने योज़ना बनाए है कोरोना संक परिशोर दोसे जो अबनाज में आज की देट में तो सारी मारों जाती उससे पीडित हो गई है उससे निपटने के लिए वर्तमान सरकार ने जो भी फैसले की है वो कहां तक उचित है तो मैं इसका पक्ष रखने के लिए सबसे पहले किषोर जी को मैं आमन्तृत करूंगा Convention के जो सरकार की तरह से अपना मेले कूल को आमन तरिक करूंगा जो सरकार ने जो रिये और कहां तक मानते मुच्चित है मेरी नजर में एक बैश्वी का पता करने कर नहीं आती यह बना बताई हुई पतलब एकदम से आई हुई आपदा है और बहुत ही कम समय में जितना भी अच्छा निर्णे लिया जा सकता है कई बार अपने सामने ऐसी स्थिति आ जाती है कि हमारे पास समय का बहुत कम होता है हमें निर्णे बड़ा लेना पड़ता है यह बी अपने एक बड़ी बात ह है और जैसे हमारे देश के माननी प्रधानマंत्री नरेंद मोदी जी को लगा कि निर्णे लेना चाहिए बहुत कठीन था बहुत कठोर निर्णाय और बहुत भारी मन से किसी देश के प्रधान मंतरी ने इस निर्णे को लिया था, उन्होंने 24 घंटे में जो है जनता करफु लगा के और 24 घंटे के अंदर जो है उन्होंने लोकडाउन पर निर्णे लिया और पूरे देश को लोकडाउन कर दिया, तो मेरे समझ से सरकार का य अरित लोकडाउन के अलवा, दूसरा कोई उपाय नहीं था, अलाकि इससे बहुत सारी दिक्ते भी हुई, डेश के लोगों को बहुत सारी कष्णाईया भी, लोगों को बहुत सारी परिशानिया भी हुई, लेकिन यही एक मात्र विकल्ब था, इससे प्रधान मंतरी जी ने अलो, आभे, कमलेश जी ने कहा कि इस देश के जो प्रधान मंतरी हैं, इन्होंने तुरित और कम समय में लाग डॉण का निर्णाय लिया, मैं समझता हूँ, कि माननी प्रधान मंतरी नरेंद्र मोजी जी ने कम समय में या निर्णाय निर्णाय लिया, सबसे पहली बात तो यहाँ कुविन-19 जो अक्टूबर मैने में ही पुरे विश्व के अंदर में इसकी पहचान हो चुकी थी नरिंद बोधी जी ने सबसे पहले भारत में कोरोना को लाया हवाई जहाद के माध्धम से चाटर विमान के माध्धम से जेड विमान के माध्धम से और उसके बाद में जब पास्सो की संख्या हो गई कोरोना पजूट्यू की इस भारत के अंदर में जब लॉक्डाउन किया और लॉक्डाउन कोई नरेंद्र मोधी की देर नहीं है। वो उस गाउं की सीमा को लॉक्डाउन करता था कि वहां का अविक्ति कोई बाहर ना जा सके और उस गाउं में वह विक्ति आना सके। यह लॉक्डाउन कोई नरेंद्र मोधी की देर नहीं है। जब अक्टूबर में कोरोना आ गया। तो हम तो कोरेने का विवादन कर रहें ताली बजाकर। दिवाली में दीब जलाते। तो हमने क्या दिवाली माल लिया को। मैं आपके पास आऊंगा मरावी जी मैं आपके पास आऊंगा। पहली बात तो यह है कि मरावी जी ने कहा कि कुरोना को भारत में मोधी जी ने लाया। मैं इससे बिलकुल भी सहमत नहीं हूँ कोई भी देश का प्रधान-मंत्री परजातन्तिक देश का प्रधान-मंत्री जो देश के लोगों के प्रत्री उत्तरदाई है वो क्यों जान बुचकर संक्रामक बिमारी या जान बुचकर आपदा क्यों लाएगा आपने देश में कमलेज जी में बहुती गैर जिनतारा है ऐसे ब्यांट से हमें बचना चाहिए जो प्रधान मंत्री होता है देश का वो किसी एक पार्टी विसेस का नेता नहीं होता है वो 100 करोड़ देश्वासियों का पुरधान मंत्री होता है और उसके उपर इस प्रकार से गैर जिम्मेदारा आरोप लगाना मैं समझता हूँ कि कुछ इतने है मरावी जी को तो अपनी बात पर फिर विचार करना चाहिए और मुझे उमीद है कि वो इस पर मनन करेंगे इस प्रकार कारोप लगाने से पहले सोचेंगे उन्होंने ये कहा कि अक्टूबर में कोरोना भारत में आ गया अब रहा सवाल ताली और अली का तो तो प्रदान मंत्री जी ने या हवान किया था कि कोरोना से जो लोग लड़ रहे हैं 24 घंटा डॉक्टरों को सेवा देनी पढ़ रही है पुलीस प्रसासन के लोग उनके होसला अपजाई के लिए हम ध्वनी करेंगे उसमें सिर्फ ताली और थाली नहीं था यह तो तुकबंदी में जोड दिया गया ताली और थाली उसमें कई प्रकार की बाते थी हम शंक ध्वनी करेंगे हम घंटी बजाएंगे हम ताली बजाएंगे हम थाली बजाएंगे किसी नहीं किसी प्रकार के भनी के संकेत के माद्यम से हम उनका होसला बढ़ाएंगे जो इस राज़्टी आपदा में कोरोना नामकिस भयावव विमारी से लड़ रहे है जब 21 दिन का लॉकडाउन हो गया और यह लगा कि अब यह लड़ाई लंबी चलने वाली है और इसे और बढ़ाना पड़ सकता है तो कहीं न कहीं लॉकडाउन का सामना कर रहे हैं जो लोग थे कहीं न कहीं डिप्रेशन में जा रहे थे निरासा और और साथ में जा रहे थे इसलिए उनको निरासा से दूर कर करने के लिए एक आचा का एक उमीद का दिया जलाने का हवान प्रधान मंतिर जो द्वारा किया गया था जिसे देश के लोगों ने जिसका पालन किया और सत प्रतिसत घरों में रोशनी की गई दिये जलाए गए यह सही है कि कुछ जगा फटाके थी फोड़े गए अति उत्ता लोगों में उमीद करना और एक दूसरे को जलाने के मादध हम से यह दूसरे को थाड़स बढ़ाना कि हम सब एक दूसरे के साथ अपकी इस तुक के घरी में हम सब इक उसरे का सहयोग कर रहे हैं यह कहीं से भी गलत नहीं है यह मराभी जी के पास फिर से लोट रहा हूं रा लेकिन विच्व में अक्कूबर में कॉरोगों भात में तो भारत है जो ना बाहर से लाया लाया गया उसके मारद्यम्ट से कोरोण आये, आप जो फ्रेटette वीजह के मार्ड़म ज़्या दिए, उसके मार्ड़म से लोग आये और उनके कारण भारत में संक्रमण आया, आप पहले बाहर के लोगों को विदेश में भाग के गए ते या किसी कारण गए ते उनको नहीं लाना था, सबसे पहले जो भारत के जो मज़़ूर हैं जिनके कारण भारती वारत व्यवस्ता भारत का विकास में जिनका खून पसीना एक एक होता है उनको पहले उनके घर की वह सुरक्षित करते और उसके बाद में आप लागडाउन करते और धीरे धीरे करके जैसे आज आज आपने विदेश में जो भाग के लोगों को ला लिया हुआई चाहस से जो ताकतवर लोग थे जो पुझी पती थे जो दोग पती थे जो यहां का आप लादन लेकर भाग गए विदेश में उन लोगों के आपने पहले लाया और जो गरीब हैं मजदूर हैं जिनके पाउं में चपल नहीं है जिनको खाने के लिन आज नहीं है ऐसे लोगों के तरफ आपका अध्यार नहीं घया मैं मानता हूं कि यृ निर्ना लेकर बढ़िया किया लेकिन आप शुरॉआत लेते ague मैं में कर लेते इंवरी में जनुए कर लेते उर्वहरी में scenes में कर strawberry का अपके क्we मध्यप्रदेश में राजनितिक उतार चल रहा था आप वहां मध्यप्रदेश में भारती जन्ता पालिटी की सरकार बनाना चाहते थे और सरकार बनाने के चक्कर में आपने पूरे भारत वर्स के जो गरीब हैं मजबूर हैं इन लोगों को संक्रमन में आपने लाकर उनकी जा कमले जी को चिंतन करने की चुरूरत है उन गरीबों की क्या दोस है जो आपके भारत में नरेंद मोध्य जी के अच्छे दिन के लालत में नरेंद मोध्य जी को इस देश का प्रतदान मंतरी बनाने में यही गरीब मजदूर सफ्ट से आगे आया था आपने उनकी चिंता नहीं करी जो लोग जो नीरन मोधी है जो अपना है उनकी चिंता आपको है लेकिन उन गरीब आदमी की चिंता नहीं है जो आदिवासी है दलीत है पिछड़े वर्का है जो किसान है मजदूर है आज उनको ये दो महीने को अंदर में आज उनके साथ में ज जीरा हैं उनका जीवन यापन कैसा होगा इस पर आपको चिंता करनी चाहिए जी महरावी जी आपने बहुत ही मारमिक बात कहीं मज़़ूरों के पती उनकी तस्बीर देखके भी हमें भी ऐसा लगता है निस्पक्च अगर हम कहें तो कहीं ने कहीं सरकार इस मामले में तो फेल करते हुए इंतियार किया गया सबसे पहले मद्वर्देश की सरकार को हटा लिया जाए उसके बाद ही कोई फैसा लेंगे राकेश जी मैं आपके पास आता हूं आप अपनी बात को सुरू कीजिए उसके पास हुआ हुआ है जन्यवाद पासवान जी मेरा एक सवाल है कि इसक यहां है आप टैक्स लेते हैं जनता से हम टैक्स लेते हैं पुझी पतियों का टैक्स माब करते बिल्कुल नहीं है सानू पुति और विल्कुल ही देस के अंदर आप जो माहौल है एक 70 परशेंट जो मज़डूर किसान है इतना परिशान है इसकिस्ति पिश्तिति आप सब्सक्राइब करने के बाद आज की प्रसार से काम नहीं कर रहे हैं अपने त्यारो तरफ से हमले हो रहे हैं कर दो कर दो कर औरत को बने कर दो सब्सक्राइब कर रहा है रहें आज नोट बंदी ला ले रहे हैं, कभी सिराज सिंग की जो सरकार बनी है उस मामले